Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम तो बेसिक क्वेश्चन हैं, दोनों में ही आपके हेल्प करेंगे। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स या शेयर कीजिए और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ जरूर बताइएगा। स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है हमारा सीक्रेट रिजर्व्स में, रिजर्व में रिजल्ट इन बाय। अब जो सीक्रेट रिजर्व्स होते हैं वो हमारे किससे बनाए जाते हैं? Creating general reserve, providing excessive depreciation, over valuing of stock या फिर अंडर वैल्यूएशन ऑफ लायबिलिटीज। तो ऐसे कौन सा यहाँ पे पॉइंट है जिसके थ्रू हम सीक्रेट रिजर्व को अपने क्रिएट करते हैं, हमें ये बताना है। तो देखिए, अगर हम यहाँ पर बात करें सीक्रेट रिजर्व की, तो यहाँ पर जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, जो कि है हमारा प्रोवाइडिंग एक्सेसिव डेप्रिसिएशन। जब हम एक्सेसिव डेप्रिसिएशन प्रोवाइड कर देते हैं तो वहां पर हमारा क्या होता है, सीक्रेट रिजर्व हमारा क्रिएट हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे इसका ऑप्शन टू राइट आंसर हो जाएगा। देखिए, सेकंड क्वेश्चन जो है, क्वेश्चन अगेन हमारा सेम है लेकिन यहाँ पे ऑप्शंस अलग हैं। तो क्या-क्या ऑप्शंस हो सकते हैं आप ये भी देख सकते हैं। तो इससे आपको एक क्या होगा, एक आपकी अंडरस्टैंडिंग भी बनेगी कि सीक्रेट रिजर्व इस इसके थ्रू भी बनाया जा सकता है। सीक्रेट रिजर्व में रिजल्ट बाय, अब सीक्रेट रिजर्व जो है हम आपको इस ऑप्शंस के अकॉर्डिंग बताने हैं, जैसे कि premium on issue of share, यानी कि जो शेयर इश्यू करने पर जो प्रीमियम उसके साथ होता है उसके बेसिस पर, profit prior to incorporation, dividend equalisation reserve या फिर reserve created and of profit on the sale of fixed, यानी कि जो भी आरक्षित और निर्धारित बिक्री पर जो लाभ होता है उससे। तो देखिए यहाँ पे जो ऑप्शंस हैं, इन ऑप्शंस के अकॉर्डिंग जो हमारा राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, क्योंकि डिविडेंड इक्वलाइजेशन रिजर्व जो है वो हमारा यहाँ पे पूंजीगत ना मानकर आयगत संचय माना गया है। और इसका मेन पर्पस क्या होता है डिविडेंड इक्वलाइजेशन फंड का या रिजर्व का, इसका मेन पर्पस होता है बनाने का कि जो भी हमारी जो डिविडेंड है उसकी रेट को प्रॉपर बनाया जा सके। कभी-कभी ऐसा होता है कि कंपनी को इनफ प्रॉफिट नहीं होता तो वो उस समय या उस साल अपने जो शेयर होल्डर्स हैं उनको कहाँ से डिविडेंड देगा, तो और अगर डिविडेंड नहीं देगा तो वहाँ पे जो इन्वेस्टर्स होंगे वो आगे से इन्वेस्ट नहीं करेंगे या फिर एक नेगेटिव इमेज बन जाएगी कंपनी की उन इन्वेस्टर्स के माइंड में। तो अपना जो इम्प्रेशन है वो सही बनाए रखने के लिए, कंपनी की इमेज सही बनाए रखने के लिए डिविडेंड इक्वलाइजेशन रिजर्व बनाया जाता है, जिससे कि अगर किसी साल प्रॉफिट ना हो तो इस रिजर्व से वहां पर उनको डिविडेंड दिया जा सके। तो डिविडेंड इक्वलाइजेशन रिजर्व जो है वो आ, हमारा सीक्रेट रिजर्व की तरह काम करता है।
नेक्स्ट है which of the following is a revenue expenditure. अब इसमें से रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कौन सा है हमें ये बताना है। Repairs on purchase of second hand assets to put into working condition, यानी कि कोई भी ऐसी रिपेयरिंग कराना जिससे असेट्स जो है वो वर्किंग कंडीशन बनी रहे। प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस कराना, cost of issuing shares and debentures, या फिर legal expenses to defend a suit filed by the competitor. तो हमें बताना है इनमें से कौन सा हमारा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। तो देखिए अगर रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की बात करें तो व्यवसाय को निरंतर चलाए रखने के लिए क्या करना पड़ता है, हमें आयगत व्यय करना पड़ता है। तो डी के अतिरिक्त अगर हम यहाँ पर बात करें तो बाकी सारे हमारे क्या हैं, हमारे पूंजीगत व्यय हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन जो होगा वो हमारा ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। ये option D legal expenses to defend a suit filed by the competitor. Next question पे आते हैं। In double entry system of book keeping a transaction affects. और डबल एंट्री सिस्टम जो है हमारा बुक कीपिंग का, उसमें ट्रांजेक्शन हमारे इफेक्ट करते हैं। कैसे? एक अकाउंट में दो बार, दो अकाउंट्स में एक एक ही समय पर, one account in two ways, यानी कि एक अकाउंट में दो तरीकों से, या फिर two accounts in two ways each, यानी कि दो अकाउंट में दोनों तरीके से। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम डबल एंट्री सिस्टम भी बात करें तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए डबल एंट्री सिस्टम में ट्रांजेक्शन्स किस तरह से होते हैं। तो डबल एंट्री सिस्टम में हमारे जो ट्रांजेक्शन्स होते हैं वो हमारे दोनों साइड होते हैं, यानी कि डेबिट साइड भी और क्रेडिट साइड भी। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा राइट आंसर होगा वो यहाँ पे एक अकाउंट इन टू वेज, ये हमारा ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट होगा। तो ऑप्शन थ्री यहाँ पे राइट आंसर है, क्योंकि एक अकाउंट में दो जगह एंट्री होती है किसी भी ट्रांजेक्शन की, एक होती है क्रेडिट साइड, एक होती है डेबिट साइड, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा बड़ा है, ये पूरे यहाँ से क्वेश्चन है और ये हमारे ऑप्शंस थे। तो पहले हम क्वेश्चंस देख लेते हैं। कंसिडर द फॉलोइंग एक्टिविटीज। अब देखिए यहाँ पे हमें एक्टिविटीज को हमें यहाँ पे सीरियल वाइज लगाना है। Summarising the performance of a business, यानी कि बिजनेस के परफॉर्मेंस को समराइज करना। एनालाइजिंग द बिजनेस ट्रांजेक्शन्स, उनके बिजनेस ट्रांजेक्शन्स को एनालाइज करना, इंटरप्रेट करना रिजल्ट, या फिर रिकॉर्डिंग द ट्रांजेक्शन्स। तो अकाउंटिंग साइकिल हमें यहाँ पे बताना है। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले क्या आएगा, यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर आप देख लीजिए। ऑप्शन यहाँ पर सबसे पहले आएगा। सबसे पहले हम क्या करते हैं, लेन देनों का लेखन करते हैं, यानी कि हम क्या करेंगे, रिकॉर्डिंग करेंगे सबसे पहले। ठीक है, तो यहाँ पर हो गया हमारा फोर। सबसे पहले हम रिकॉर्ड करते हैं, उसके बाद हम क्या करेंगे, उनका विश्लेषण करते हैं। विश्लेषण का मतलब यहाँ पर हमारा क्या हो गया, उसको एनालाइज करने से, तो हो गया हमारा टू, ये हो गया हमारा विश्लेषण करना।
विश्लेषण करने के बाद हम क्या करते हैं, जो भी हमारी, अ, जो भी विश्लेषण करने के बाद हमें जो नेक्स्ट स्टेप आएगा वो होगा उसको समराइज करना। समराइज करने यानी कि हम उनको एक शॉर्ट वे में हम उन सारी चीज़ों को जो भी एनालाइज करने में निकल कर आया उसको हम शॉर्ट में उस पूरे चीज़ को लिखेंगे। तो ये हो गया हमारा वन। उसके बाद आएगा जो भी हमने समराइज किया उसके बाद हम जो भी रिजल्ट निकला उसको इंटरप्रेट करेंगे, यानी कि अब उसको हम बताएंगे कि ये इस तरीके से निकला, यानी कि उसको एक वैलिडेट, अम, किसी एग्जाम्पल के थ्रू या फिर अपने रेशियोज के थ्रू उसको हम एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे कि हाँ ये पूरी चीज़ थी जिसके थ्रू हमारा ये रिजल्ट निकल कर आया। तो यहाँ पर ऑप्शन फिर क्या आ जाएगा थ्री, तो हमारा जो वो बनेगा यहाँ पर साइकिल वो बनेगा फोर टू वन थ्री का। तो फोर टू वन थ्री यहाँ पे ऑप्शन टू में है, तो ऑप्शन टू यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं the user group of accounting information is. अब जो अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन है उसका यूजर ग्रुप क्या कहलाता है, owners of the business, managers of the business, potential investor of the business, यानी ऑल ऑफ द अबव। तो जो भी हमारा यूजर ग्रुप होता है अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन का वो हमारा ओनर्स ऑफ बिजनेस भी होता है, मैनेजर ऑफ बिजनेस भी होता है, इन्वेस्टर भी हो सकता है। तो ये सारे ही यहाँ पर जो काम होते हैं ये इसके होते हैं, इसलिए ऑप्शन डी हमारा all of the above right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, the first accounting standard A S one issued by the Institute of Chartered Accountant of India is. अब जो हमारा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वन है वो हमारा क्या बताता है, valuation of inventories, revenue recognition, change of financial position and disclosure of accounting policy. तो वन जो हमें बताता है वो बताता है disclosure of accounting policies. Option four यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है accounting in modern age is regarded as. अब जो अकाउंटिंग मॉडर्न एज में है वो हमारा क्या बताता है, तो देखिए हम डायरेक्ट इसके आंसर की बात करें तो ये हमें बताता है all of the above, recording भी बताता है, लैंग्वेज ऑफ बिजनेस भी बताता है और ये बिजनेस इंफॉर्मेशन भी। तो ऑप्शन फोर यहाँ पे हमारा right answer. The accounting standard number two, यानी कि जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड टू है of the international accounting standard committee, वो हमारा किससे रिलेटेड है। मैंने आपको बताया था कि इन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के सिर्फ और सिर्फ आप ये देख लीजिए कि ये किससे रिलेटेड है, इससे अंदर आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपके एग्जाम में बहुत बेसिक क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो आपको दो याद रखना है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड किससे रिलेटेड है, valuation of presentation of inventory, depreciation accounting, information to be disclosed and none of the above. तो देखिए दो की यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये हमारा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड टू जो है वो हमारा यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा A, valuation and presentation of inventory से।
डेप्रिसिएशन की बात करें तो, अ, डेप्रिसिएशन हमारा, अ, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 6 से रिलेटेड है एंड हमारा जो इंफॉर्मेशन टू बी डिस्क्लोज्ड है ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 1 है। Disclosure of accounting policies, 2 inventory, 3 cash flow statement, 4 contingency event, 5 prior period, 6 depreciation. ठीक है, तो इस तरह से पूरे हैं 22 या 21 तक हैं, तो आप इनको बस याद कर लीजिए कि ये किससे किससे रिलेटेड है, बस इसके अंदर आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं the chartered accountant act was enacted in the year. जो चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट है ये हमारा कब आया था? 1951, 55, 59 या फिर 49 में। तो चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट जो है वो हमारा आया था 1949 में, तो ऑप्शन 4 यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। ठीक है, पूरी तरह से इसको यहाँ पे लागू कर दिया गया था 49 में। नेक्स्ट आते हैं the first accounting standard issued by the accounting standard board of India. जो हमारा फर्स्ट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है वो जो इश्यू किया गया था accounting standard board of India के द्वारा, वो कौन सा है? अभी अभी मैंने आपको बताया था वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंट्री, तो देखिए ये तो आपको पता ही चल गया ये 2 है। डेप्रिसिएशन ये भी मैंने आपको बता दिया 6। Disclosure of accounting policy and revenue recognition, इसमें से बताना है, तो डिस्क्लोजर ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसी मैंने आप, आपको बताया था कि हमारा फर्स्ट से रिलेटेड है। तो देखिए यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर है यहाँ पे फर्स्ट ही पूछा गया है, तो ऑप्शन 3 राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, रेवेन्यू रिकॉग्निशन आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है अगर आपको पता है तो। ठीक है, देखिए नहीं तो आप सीरियल वाइज इसको ऐसे रिकॉल कर सकते हैं। First disclosure of accounting policy, 2 inventory, 3 cash flow statement, 4 contingency event, 5 prior period, 6 depreciation, 7 construction, 8 research and development, 9 revenue recognition. ठीक है, तो ये 9 क्या हो गया, रेवेन्यू रिकॉग्निशन। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं goods withdrawn by the proprietor from business for his personal use will be credited. अब एक प्रोप्राइटर है अपने पर्सनल यूज के लिए बिजनेस से विड्रॉ करता है, तो वो क्र-, उसमें, अ, वहाँ पर क्रेडिट कौन सी, अ, आइटम की जाएगी या फिर कौन सा अकाउंट किया जाएगा, sales account, purchase account, suppliers account या फिर स्टॉक अकाउंट। तो यहाँ पर बात की जा रही है उसके विड्रॉल से रिलेटेड है। तो देखिए जो स्टॉक अकाउंट है यानी कि जो विड्रॉल करेगा वो उसके पास कभी ना कभी स्टॉक में रखा रहा होगा, वो वही उसको, अ, क्या करेगा वहाँ से पर्सनल यूज के लिए निकालेगा, इसलिए स्टॉक अकाउंट किया जाएगा। परचेज नहीं कर सकती क्योंकि हमें नहीं पता जो स्टॉक वो निकाल रहा है या फिर जो पर्सनल यूज के लिए निकाल रहा है वो परचेज से निकाल रहा है। सेल्स भी नहीं आ सकता क्योंकि सेल्स अकाउंट तब आएगा जब वो कुछ सेल से रिलेटेड कोई ट्रांजेक्शन करेगा। सप्लायर्स भी नहीं हो सकता। स्टॉक इसलिए होगा क्योंकि वो कुछ माल उसके बिजनेस में रखा हुआ है एज अ स्टॉक, वो वहाँ से अपने पर्सनल यूज के लिए निकाल रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे 4 हमारा राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, which of the following is not a function of accounting. अब आपको इसमें से बताना है कौन सा अकाउंटिंग का फंक्शन नहीं है। Keeping systematic record, protecting properties of business, maximising the results, meeting legal requirements. तो देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो एक अकाउंटिंग का काम क्या होता है, जो भी ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं उनको रिकॉर्ड करके रखना, जो भी बिजनेस की प्रॉपर्टीज हैं प्रोटेक्ट करना, लीगल रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग सारे काम करना। लेकिन क्या काम नहीं होता, जो भी रिजल्ट्स हैं उसको मैक्सिमाइज करना इसका काम नहीं होता। इसका काम होता है अकाउंटिंग का सिर्फ रिकॉर्ड करना, सिस्टमेटिक वे में रिकॉर्ड करना, उनका मेंटेनेंस देखना सिस्टमेटिक तरीके से हो रहे हैं या नहीं, जो भी रूल्स प्रोवाइड किए हैं उस रूल के अकॉर्डिंग उनका रिकॉर्ड करना, और जो भी प्रॉपर्टीज़ हैं या फिर जो भी लीगल रिक्वायरमेंट्स हैं उन सबको फॉलो करना। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन थ्री जो है वो इसका काम नहीं है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन थ्री हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, which one of the following does not constitute a current liability. अब इसमें से कौन सा हमारा करंट लायबिलिटी का गठन नहीं है? Bills payable, contingent liability, trade creditors या इंटरेस्ट आउटस्टैंडिंग ऑन डिबेंचर्स। तो देखिए करंट लायबिलिटी जो होती है वो लायबिलिटी होती है जो कि आपको एक साल के अंदर पे ऑफ करना होता है, और करंट लायबिलिटी का मतलब ही यही है कि कम से कम यानी कि बहुत कम टाइम पीरियड होता है उसके अंदर आपको इसका पेमेंट करना है। तो देखिए बिल्स पेबल ये होते हैं हमारे वन ईयर के, वन ईयर तक के। ट्रेड क्रेडिटर्स ये भी हमारे करंट लायबिलिटी का पार्ट है, इनकी टाइम पीरियड भी वन ईयर से कम का होता है। इंटरेस्ट आउटस्टैंडिंग ऑन डिबेंचर्स, इसका भी टाइम पीरियड हमारा वन ईयर से कम का होता है। अब यहाँ पे जो ज़्यादा है वो है कंटिजेंट लायबिलिटी, इसका टाइम पीरियड ज़्यादा होता है, आकस्मिक होती है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन टू हमारा राइट आंसर हो जाएगा, कंटिजेंट लायबिलिटी, क्योंकि इसका हमें कोई पता नहीं होता कि ये लायबिलिटी हमारी है भी या नहीं भी। तो हम कैसे कह सकते हैं कि ये एक साल की है, हो सकता है फ्यूचर में हो जाए, हो सकता है नहीं हो। ठीक है, तो इसके लिए हम कोई भी टाइम पीरियड नहीं बता के चल सकते कि ये एक साल का है, दो साल का है, कितने साल का है, जबकि इनका टाइम पीरियड हम सबको पता है कि ये एक साल के अंदर तक के हैं। ठीक है, तो ऑप्शन टू जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, in a business net assets on January first, यानी कि जनवरी फर्स्ट पर एक बिजनेस के अंदर जो नेट असेट्स थी वो छः हज़ार रुपये की थी और थर्टी फर्स्ट जनवरी पर वो उन rupees seventy five seven thousand five hundred की थी। ठीक है, दो थी। If he the withdrawals of the owner during January are rupees one thousand, अब वो जनवरी के टाइम पीरियड के अंदर वो एक हज़ार रुपये निकाल लेता है अगर कोई उस कंपनी का ओनर, तो नेट इनकम जनवरी की क्या होगी। ठीक है, तो आप देखिए ऐसे निकाल के चलिए, थर्टी फर्स्ट जैन को उसके पास कितनी संपत्ति थी, 7,500। कितनी असेट थी, 7,500 की। उसने विड्रॉल की 1,000, तो विड्रॉल हमेशा ऐड होते हैं, तो 1,000 आपने ऐड कर दिए। कितने हो गए ये हमारे, 8,500 हो गए, ठीक है। अब यहाँ पर ये क्या बोल रहा है, और 1 जनवरी को उसकी कितनी थी असेट्स जो थी, यानी कि जो ओपनिंग थी वो थी हमारी 6,000 रुपये की, तो इसको आपको माइनस करना पड़ेगा। अब 6,000 आप इसमें से माइनस कर दीजिए तो आपको कितना बचा, 2,500। तो ये 2,500 जो है जनवरी माह की जो है वो शुद्ध आय होगी, क्योंकि 6,000 तो पहले का ऐड था तो हमें माइनस करना पड़ा, और 1,000 उसने निकाल लिया, निकाला किसमें से, इसी में से निकाला होगा, इसलिए वो 1,000 ऐड करा है। लास्ट रिमेनिंग जो बचे 2,500, 2,500 उसकी नेट इनकम है। तो यहाँ पे ऑप्शन 2 जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आई होप ये क्वेश्चन आपको क्लियर हुआ होगा। इसी तरह के छोटे क्वेश्चंस आते हैं, ज़्यादा लंबे क्वेश्चंस इसमें नहीं पूछे जाते जिसमें आपकी लंबी कैलकुलेशन हो। नेक्स्ट है कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। अब आपको ये स्टेटमेंट बताने हैं कि यहाँ पे जो रीजन है वो सही है या नहीं। Accounting is the language of business. जो अकाउंटिंग है क्या वो बिजनेस की लैंग्वेज है? रीजन है accounting provides all information needed by a businessman. यानी कि अकाउंटिंग जो है वो सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है जो कि एक बिजनेसमैन को चाहिए होती है। तो देखिए अकाउंटिंग प्रोवाइड कर रहा है, यानी कि वो उसकी लैंग्वेज है तभी तो वो उसको प्रोवाइड कर रहा है सारी इंफॉर्मेशन। तो यानी कि जो असर्शन है उसके अकॉर्डिंग रीजन जो है वो बिल्कुल हमारा करेक्ट है। अब आप ऑप्शंस देख लीजिए, both A and R are true, R is the correct explanation of A, both A and R are true and R is the correct explanation of A, A is true but R is false and A is false but R is true. अब इसमें से आपको बताना है कौन सा आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो मैंने आपको क्या बताया कि अकाउंटिंग जो है वो बिजनेस के लैंग्वेज होती है, ये बिल्कुल सही है क्योंकि वो लैंग्वेज है तभी तो उस लैंग्वेज के थ्रू वो बता रहा है एक बिजनेसमैन को कि उसको क्या-क्या चाहिए या फिर कौन-कौन सी उसको इन्फॉर्मेशन चाहिए, वो उसको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा है। इसलिए जो असर्शन है उसके अकॉर्डिंग जो रीजन दिया हुआ है बिल्कुल सही है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन 1 जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं, तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही क्वेश्चंस थे। आई होप ये सारे क्वेश्चंस आपको क्लियर हुए होंगे। किसी भी तरह का आपको कोई डाउट हो फिर भी तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और कोई और टॉपिक है या फिर आप चाहते हैं किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे हम डिस्कशन करें एज अ थ्योरी, तो आप उसे भी नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अपने फ्रेंड्स के इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे कि आपको फ्यूचर में जो भी हम क्लासेस करें उन सब क्लासेस आपको ईजिली मिल जाएं। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं हम आपसे और भी अच्छी वीडियोस के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।